तो NaCl का मास 4.44 माइनस एक्स है, क्योंकि दोनों का मिक्सचर का मास 4.44 है, तो NaCl का मास 3.33 ग्राम आ गया। फिर वहां से फिर परसेंटेज में कन्वर्ट किए 75%, मिक्सचर में 75% NaCl और 25% CaCl2 है। ठीक है, चलो बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है air contains 20% O2 by volume, how much volume of air will be required for combustion of 100 cc of acetylene. Acetylene बोलो तो C2H2 for for combustion of acetylene C2H2। आपको पहले तो एक बैलेंस रिएक्शन लिखना चाहिए। C2H2 ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो आपको CO2 और H2O मिलेगा। बैलेंस कर लीजिए, कार्बन को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लग गया, हाइड्रोजन तो बैलेंस है ही, दो दो चार और एक पांच, यहाँ पे फाइव बाई टू लग गया। ठीक है, ये बैलेंस रिएक्शन तुमको दिखाता है कि अगर एक मोल एसिटाइलिन लोगे ना तो उसके साथ five by two moles oxygen लेना पड़ेगा फॉर कंबशन, तब जाके दो मोल CO2 और एक मोल वाटर बनेगा, दो मोल CO2 और एक मोल वाटर बनेगा, ऐसा लिखा हुआ है। ठीक है, अब आपको 100 सीसी ऑफ एसिटाइलिन को, 100 सीसी मतलब 100 ml एसिटाइलिन को कंबशन में लाना है। तो पहले आप क्या करें ना कि 100 सीसी एसिटाइलिन का वॉल्यूम निकाल लें, सॉरी मोल निकाल लें। Number of moles of 100 cc acetylene, क्या ये नंबर ऑफ मोल्स आएगा ऐसा 100 ml divided by 22400 ml, this is 1 by two two four mole. इतना मोल है एसिटाइलिन का, C2H2 का है, इतना मोल है एसिटाइलिन का। ठीक है, this much mole of acetylene is there. अब आप बैलेंसिंग पे जाइए, बैलेंसिंग पे, बैलेंस रिएक्शन कहने का मतलब इस पर देख भाई, एक मोल एसिटाइलिन <coughs> एक मोल एसिटाइलिन से कंबाइन करने के लिए five by two moles oxygen चाहिए। Since One mole of acetylene required कितना था? Five by two, five by two moles of oxygen. Therefore one by two two four mole of C2H2 required five by two into one by two two four moles of oxygen. इतना moles of oxygen चाहिए। And that comes to be, that comes to be, just हम कैलकुलेट कर ले तो उतना समय नहीं रहता कि उसको पूरा प्रॉपरली जाए। तो 5 divided by 2 2 to 4 and it comes to be 0.01116, 0.01116, 16 moles of oxygen. चलो देखते हैं कि कितना क्या पूछा गया है, जरा देख लेते हैं। Air contain 20% O2 by volume. अब हमको वॉल्यूम में इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, वॉल्यूम में इतना मोल्स आ गया। सिंस, सिंस एक मोल अगर ऑक्सीजन का लीजिएगा ना, 1 mole of O2 is equals to 22.4 liters, okay? Therefore, therefore 0.01116 moles of oxygen आखिर कितना litre, and that will be equals to 22.4 multiplied with 0.01116, कितना आ रहा देख लेते हैं, multiplied with 22.4 and it is 0.25 liters, 0.25 liters of O2. 0.25 liters of oxygen आपको चाहिए, 0.25 लीटर्स ऑक्सीजन आपको चाहिए। लेकिन अब क्वेश्चन जो बोल रहा है थोड़ा एक लाइन और ट्विस्ट है, ट्विस्ट तो भरा पड़ा है ना, हर एक लाइन में ट्विस्ट है। बोला है एयर में खाली 20% ऑक्सीजन है, आपको हाउ मच एयर, आपको एयर का वॉल्यूम निकालना, आपको ऑक्सीजन का वॉल्यूम नहीं निकालना। अगर ऑक्सीजन का वॉल्यूम निकालना रहता तो ये तो नीचे वाला आंसर आ जाता, ठीक है। इतना ऑक्सीजन आपको चाहिए। अब आप आइए थोड़ा फाइनल कैलकुलेशन को अंजाम दीजिए।
Let V is volume of air required. Therefore याद रखना कि जो भी वॉल्यूम ऑफ एयर आप ले रहे हो ना, उसका 20% ऑक्सीजन का जो वॉल्यूम चाहिए उसके बराबर आना चाहिए। जीरो पॉइंट कितना था, कितना वॉल्यूम चाहिए था? Zero point two five, zero point two five litres. फिर से एयर में 20% ही ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन का वॉल्यूम जो आपको मिला है वो 0.25 लीटर है, तो एयर का टोटल वॉल्यूम का 20% ही ऑक्सीजन है और वही आपको 0.25 चाहिए। तो आपके पास आया वॉल्यूम ऑफ एयर जो आप निकालेंगे that is 0.25 multiplied with 100 by 20, तो ये हो गया 25 बाई 20 लीटर। कहने का मतलब 1.25 लीटर्स, 1.25 लीटर्स या फिर 1250 मिलीलीटर। देखिए कुछ है ऑप्शन, 1250 मिलीलीटर, ये सीसी मतलब मिलीलीटर। तो कुल मिला के इस क्वेश्चन में आपको दो तीन जगह समझना पड़ता है, पड़ाव है, यहां से वहां जाना, वहां से यहां जाना, ये सब करना है। क्वेश्चन जैसे बोलेगा वैसे सॉल्व तो करना है ना। तो आपके क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं। Air contain 20% oxygen by volume, how much volume of air will be required for combustion of 100 cc of acetylene. पहला प्रॉब्लम, एसिटाइलिन नाम से आपको फॉर्मूला नहीं आएगा। अगर आप फॉर्मूला नहीं जानेंगे, सी टू एच टू अगर आप फॉर्मूला नहीं जानेंगे तो आप वहीं पे रुक गए हैं, वही काम खत्म, ये नहीं बनेगा। तो एसिटाइलिन का फॉर्मूला आपका सी टू एच टू अब याद रखिएगा। फिर आप लिखे एक बैलेंस रिएक्शन, फिर आप लिखे एक बैलेंस रिएक्शन, ये रहा balance reaction C two H two plus five by two O two ऐसे करके C O two and H two O. ये बैलेंस रिएक्शन दिखा रहा है कि एक मोल सी टू एच टू के साथ five by two moles oxygen combine कर रहा है। आपके क्वेश्चन में 100 सीसी ऑफ एसिटाइलिन दिया था, तो 100 सीसी ऑफ एसिटाइलिन मतलब इतना moles, one by two two four moles. Balancing दिखा रहा है कि एक मोल एसिटाइलिन से five by two moles oxygen मिला है, तो one by two two four moles acetylene से zero point zero one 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 six moles of oxygen मिलेगा, कंबाइन करेगा।
अब एक मोल ऑक्सीजन का वॉल्यूम कितना था? तो 22.4 लीटर होता है। तो इतने मोल्स ऑक्सीजन का वॉल्यूम कितना है? तो 0.25 लीटर है। अब इतना तो ऑक्सीजन आपको चाहिए, लेकिन एयर में खाली ऑक्सीजन नहीं भरा है, उसमें खाली 20% ही ऑक्सीजन है, तो आपको एयर का वॉल्यूम निकालना था, एयर का वॉल्यूम निकालना था। यहाँ पे आए आप, मान लेते हैं V is the volume of air, तो V is the volume of air का 20% ऑक्सीजन का वॉल्यूम है। वहां से आपको एयर का वॉल्यूम मिल गया 1.25 लीटर या 1250 मिलीलीटर, 1250 मिलीलीटर। बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है, एकदम बढ़िया से समझा जाए और इसको दो तीन बार रिपीट किया जाए, इस तरह के क्वेश्चन को रिपीट किया जाए भाई। अगर आप रिपीट नहीं करेंगे ना तो ये सब चीज ऐसे ही निकलते जाएगा, ठीक, थोड़ा ध्यान रखिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, 3 gram of activated charcoal was added to 50 ml of acetic acid solution 0.06 normal in flask. After an hour it was filtered and the strength of filtrate was found to be 0.042 normal. The amount of acetic acid adsorbed per gram of charcoal. देखो एसिटिक एसिड के सॉल्यूशन में जब तुम चारकोल डालोगे ना तो एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल चारकोल के ऊपर बैठते जाएगा। अब आप चारकोल को बाहर निकाल लीजिएगा तो सॉल्यूट, सॉल्यूट मतलब एसिटिक एसिड, वो चारकोल के साथ जो एड्सॉर्ब हुआ वो तो बाहर आ गया, तो सॉल्यूट जो चारकोल के सॉल्यूट जो चारकोल के ऊपर एड्सॉर्ब हुआ वो तो बाहर आ गया, तो स्ट्रेंथ घट गया। आपका काम ये है कि ये पता करना कि आखिर कितना एसिटिक एसिड का मास सॉल्यूशन में घटा है। जो एसिटिक एसिड का मास सॉल्यूशन में घटा होगा वही चारकोल के साथ बाहर आया होगा। तो फिर लास्ट का आंसर देंगे। सबसे पहला इनिशियल और फाइनल करके सोचिए। इनिशियल, इनिशियल हमारे पास वॉल्यूम है 500 ml और उसका नॉर्मेलिटी है 0.06 ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। तो क्या हम लोग यहां से नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स निकाल सकते हैं। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट होगा एन वन वी वन, आप मोल में बदल लीजिए, zero point zero six into litre zero point zero five, तो हमारे पास वैल्यू हो गया point zero six into point zero five, that is zero point zero zero three, zero point zero zero three gram equivalents of acetic acid, acetic acid C H three C O H. इतना ग्राम इक्विवेलेंट सॉल्यूशन में एसिटिक एसिड का पहले था। फाइनली क्या हुआ, फाइनली मेरा वॉल्यूम तो वही 50 एम एल है, लेकिन अब नॉर्मेलिटी 0.042 है ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। तो ऐसे केस में अगर हम फिर से number of gram equivalent calculate करें तो हमको फाइनल नॉर्मेलिटी फाइनल वॉल्यूम लेना पड़ेगा। फाइनल नॉर्मेलिटी मेरा 0.042 है और फाइनल वॉल्यूम तो अभी भी 0.05 ही है। तो जब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं, 0.042 को मल्टीप्लाई करते हैं 0.05 से, इट इज 0.0021, 0.0021 gram equivalents of acetic acid C H three C O O H. ध्यान देने वाली बात यह है ना, ध्यान देने वाली बात यह है कि आप देख पाएंगे कि जो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स पहले 0.03 था वो अब घट के 0.021 हो गया। ठीक है, तो कुछ तो ग्राम इक्विवेलेंट्स में डिक्रीज हुआ है। So number of gram equivalents of acetic acid C H three C O H get adsorb on charcoal, क्या वो वैल्यू हम लोगों का आएगा 0.003 माइनस 0.00 कितना था 21। So how much it is 0.0009 gram equivalents of C H three C O H. अच्छा, अगर हम यही मास लिखे तो therefore mass of C H three C O O H एड्सॉर्ब, एड्सॉर्ब कितना मास एड्सॉर्ब हुआ, तो जो भी हमारा number of gram equivalents adsorb हुआ into equivalent weight of acetic acid, equivalent weight of acetic acid C H three C O H. देखिए जी, एसिटिक एसिड का एक्स फैक्टर 1 है क्योंकि उसमें एक ही हाइड्रोजन है जो आयोनाइज होगा, तो 0.009 इंटू उसका मोलर मास लिख रहे हैं, मोलर मास लिख रहे हैं, कार्बन का 12, हाइड्रोजन का 3, फिर एक कार्बन का 12, दो ऑक्सीजन का 32 और फिर हाइड्रोजन का 1, और उसका एक्स फैक्टर 1 है तो हम 1 ही से डिवाइड कर रहे हैं। Then it comes to be 0.009 multiplied with कितना आ रहा है, बारह तीन पंद्रह, बारह सत्ताईस और तीन तीस साठ, ये 60 आ रहा है, ठीक है ना, 60 आ रहा है। तो जब आप 0.009 को 60 से मल्टीप्लाई किए, then it comes to be 0.54 gram, then it is 0.54 gram. इस लाइन का मतलब समझते हो कि जब आप एसिटिक एसिड के सॉल्यूशन में चारकोल को ऐसे डुबा के छोड़े और उसके बाद चारकोल को ऊपर निकाल लिए, तो चारकोल के ऊपर सरफेस पर 0.54 ग्राम एसिटिक एसिड एड्सॉर्ब हो गया। चारकोल के सरफेस पे 0.54 ग्राम एसिटिक एसिड एड्सॉर्ब हो गया, एड्सॉर्ब हो गया, ठीक है। अब आपसे जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो उस पे आइए, चलिए एक बार क्वेश्चन पढ़े। The amount of acetic acid adsorb per gram of charcoal, charcoal का वजन 3 ग्राम था, ठीक है। सो फाइनल आंसर जब तुम यहां पे लिखोगे, amount of acetic acid, amount of acetic acid adsorb per gram of charcoal, पूरा अमाउंट आया है 0.54 ग्राम और इसको आप पर ग्राम 3 से डिवाइड कर रहे हैं, then it is 0.18 gram, 0.18 ग्राम, ठीक है, इतना पर ग्राम ऑफ चारकोल डिसॉल्व हुआ है। तो 0.18 ग्राम, सारा आंसर मिलीग्राम में दिया हुआ है, 0.18 को 10 टू द पावर 3 से मल्टीप्लाई कर दो, मिलीग्राम हो जाएगा। तो कितना आ गया, 180 मिलीग्राम, 180 मिलीग्राम।
हाँ कहीं एक जीरो मिस हुआ है क्या भाई? क्योंकि 18 ग्राम तो दिख रहा है। The amount of acetic acid adsorbed per gram of charcoal 18 milligram तो दिख रहा, मेरा एक जीरो मिस हो गया क्या कहीं? हम्म, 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 हम्म। नहीं, एक जीरो मिस हो गया क्या हमसे? कोई एक जीरो शायद कहीं मिस हुआ है क्या? Yes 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 yes, यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ पे डेसिमल के बाद तीन जीरो है, और जब हम यहाँ लिख रहे थे तो यहाँ डेसिमल के बाद दो ही जीरो लगा, तो यहाँ पे एक बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है, थोड़ा करेक्शन कर रहे हैं। यहाँ एक बढ़ेगा ऐसे, एक जीरो ऐसे बढ़ेगा, तो यहाँ पे एक और जीरो आ जाएगा। ओहो, यहाँ पे एक जीरो आएगा, फिर यहाँ एक जीरो आएगा, फिर यहाँ एक जीरो आएगा, फिर यहाँ का जीरो हट जाएगा। 18 milligram, 18 milligram, that A option is there, okay, A option is there. तो कंसेप्ट ये था सब कुछ आपके सामने, और ध्यान रखना है, हम्म, एक भी जीरो छूट जाता है तो आंसर मैच नहीं करता इस तरीके से। तो ये आपके पास पूरा का पूरा कैलकुलेशन, ओके। चलिए इतना सेव कर लेते हैं, फिर आगे क्वेश्चंस में फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। तुम्हारे पास क्वेश्चन नंबर 57 है।
लिखा है for a reaction N2 plus 3H2 arrow 2NH3, identify the dihydrogen as a limiting reagent in the following reaction mixture. अच्छा, इस प्रोसेस को आप किस नाम से जानते हैं? This process is called Haber process, correct ना? ये प्रोसेस आपका किस नाम से जाना जाएगा? हैबर प्रोसेस। और इस हैबर प्रोसेस में JEE Mains का ये 2019 का क्वेश्चन है कि इसमें जो लिमिटिंग रिएजेंट हाइड्रोजन किस केस में है वो निकालना है। तो लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट में हम आपको कुछ याद दिलाना चाहेंगे। लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड करने का तरीका क्या था? पहले हमको कंपोनेंट्स चाहे किसी भी टर्म में दिया रहे, पहले हमको कंपोनेंट्स को मोल में निकालना है, फिर जो भी मोल्स आएगा उसमें उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है, और जिसका भी मोल बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट लेस होगा वही कहलाएगा लिमिटिंग रिएजेंट। सही है ना? ये एक रफ स्केच हम आपको ड्रॉ कर रहे हैं, कुछ बोलना चाह रहे हैं कि हर केस में हमको मोल बदलना है और मोल को दिए गए स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है। फिर जिस केस में हाइड्रोजन के लिए मोल बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कम आएगा, हाइड्रोजन उसी केस में लिमिटिंग रिएजेंट होगा। चलो केस वन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। हर बार हम लोग रिएक्शन लिखेंगे। तो रिएक्शन है अपने पास N2 plus three H two arrow two N S three. आपको केवल नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से काम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। गिवन क्या है? तो बोला है 56 ग्राम नाइट्रोजन है और 10 ग्राम हाइड्रोजन है। अच्छा, इनका मोल्स क्या होगा? तो 56 बाई 28 that is 2 moles and 10 by 2 that is 5 moles. तो नाइट्रोजन हम लोगों का 2 मोल है और हाइड्रोजन हम लोगों का 5 मोल्स है। अब जैसे हम लोग सीखे थे कि मोल बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो यहाँ 2 बाई 1 आ गया और यहाँ पे हम लोगों का 5 बाई 3 आ गया, करेक्ट है ना? 2 by 1 and 5 by 3। Obviously हम लोगों का 5 बाई 3 छोटा है, 5 बाई 3 छोटा है, तो याद रखना कि यहाँ H2 लिमिटिंग रिएजेंट है, यहाँ H2 लिमिटिंग रिएजेंट है फर्स्ट वाले ऑप्शन में। चलो सेकंड वाले को ट्राई करते हैं, बी वाले में रिएक्शन है अपने पास N2 plus three H two arrow two N S three, ये हम लोग के पास रिएक्शन है। अब क्वेश्चन में N2 आपको कितना दिया है, तो क्वेश्चन में N2 हम लोगों को दिया है 35 ग्राम और हाइड्रोजन दिया है 8 ग्राम। N2 दिया है 35 ग्राम, हाइड्रोजन दिया है 8 ग्राम।
गिवन है N two thirty five gram और हाइड्रोजन है 8 ग्राम, तो आखिर इनका मोल्स कितना आएगा? यहाँ 35 बाई 28 करेंगे तो ये 7 से कट गया, ये 5 बाई 4 हो गया मोल्स, और यहाँ 8 में 2 से डिवाइड करेंगे तो 4 मोल्स हो गया। अब मोल्स बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट करना है, क्या करना है? तो मोल्स बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। अब यहाँ देखो, यहाँ 5 बाई 4 में 1 से डिवाइड किए और यहाँ 4 में 3 से डिवाइड किए। तुम गौर करोगे कि 5 by 4 is, uh, 1.25 and 4 by 3 is 1.33। तो इस बार नाइट्रोजन छोटा है, और अगर नाइट्रोजन छोटा है तो N2 is limiting reagent. Concept समझ में आ गया। इसी तरह से C और D को भी चेक कर लेंगे, C केस और D केस को भी चेक कर लेंगे। C में क्या लिखा है, तो पहले तो मेरा अपना मेन रिएक्शन है N2 plus three H two arrow two N H three. C में क्या दिया था देख लो, C में दिया है 14 ग्राम और 4 ग्राम। तो भाई आपके पास जो गिवन है वो नाइट्रोजन है 14 ग्राम और हाइड्रोजन है 4 ग्राम। तो आखिर मोल्स कितना गिवन है, तो यहाँ 14 बाई मोलर मास 28 which comes to be 1 by 2 mole, और यहाँ पे है 4 by 2 which is equals to 2 moles. अब हम लोग को करना पड़ता है कि moles by stoichiometric coefficient, moles by stoichiometric coefficient. तो यहाँ 1 बाई 2 मोल था और इसमें स्टोइकियो कोएफिशिएंट 1 है, और यहाँ 2 था, इसमें स्टोइकियो कोएफिशिएंट 3 है। तो यहाँ पे 1 बाई 2 का मतलब आ जाएगा 0.5 और 2 बाई 3 का मतलब हो जाएगा 0.66। फिर से देखो नाइट्रोजन कम है, तो इस बार फिर से नाइट्रोजन ही लिमिटिंग रिएजेंट है। देखो हम लोग का फर्स्ट केस में हाइड्रोजन आ चुका है, लेकिन हम लोग सब ऑप्शन बना बना के देख रहे हैं, सब ऑप्शन बना बना के देख रहे हैं, हम लोग सीख रहे हैं कि आखिर लिमिटिंग रिएजेंट का पता हम लोग कैसे लगाते हैं। तो जो भी हमारे पास डाटा रहता है वहां से मोल निकाल लेना है, फिर मोल को स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करके देखना है कि किसका अमाउंट कम आएगा, जिसका कम आएगा वो हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है। चलो ये चौथा है, चौथा भी चेक कर लेते हैं। डी ऑप्शन 28 ग्राम और 6 ग्राम हाइड्रोजन है, 28 ग्राम नाइट्रोजन है, 6 ग्राम हाइड्रोजन है। तो यहाँ देखो, यहाँ तुम गिवन में लिखोगे 28 ग्राम नाइट्रोजन 6 ग्राम हाइड्रोजन, तो फिर इनका मोल्स तुम लिखोगे 28 बाई मोलर मास भी 28 है, दैट इज 1 मोल, और यहाँ 6 बाई 3 है, दैट इज थ्री, सॉरी 6 बाई 2 है, दैट इज 3 मोल्स।
अब दोनों में स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करो तो मोल बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो यहाँ वन बाई वन आया और यहाँ थ्री बाई थ्री आया विच इज ऑल्सो वन, तो दोनों बराबर है। इस बार कोई लिमिटिंग नहीं है, दोनों एक साथ खत्म हो जाएगा, दोनों एक साथ खत्म हो जाएगा, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दोनों एक साथ खत्म हो जाएगा, कोई बचेगा ही नहीं, हर कोई। तो ये पूरा कंसेप्ट एक्चुअली इस बेस पे था ना कि किसको लिमिटिंग रिएजेंट निकालना आता है और जल्दी आता है। लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का बहुत सारा मेथड है, लेकिन ये चारों ऑप्शन चेक करना। देखिए फर्स्ट ऑप्शन में ही हम लोग का आंसर आ गया था, लेकिन हम बार बार चाहते हैं कि आप बी पे, सी पे, डी पे, सब पे प्रैक्टिस करके रखें। जितना ज्यादा प्रैक्टिस होगा उतना तेजी से बनेगा। कंसेप्ट क्या है कि चाहे मास दे, वॉल्यूम दे, नंबर दे, मोल्स दे, आपको कन्वर्ट मोल में करना है। पहले मोल में बदल लीजिए और फिर मोल को उसके दिए गए स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड कीजिए। जिस केस में जिसका भी mole by stoichiometric coefficient reactant का कम आता है वही लिमिटिंग रिएजेंट है और वही प्रोडक्ट का भी डिसीजन लेता है। सही है, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 58, 58 में लिखा which of the following statement is true about the science of atoms and molecules. ठीक है, एटम्स और मॉलिक्यूल्स के साइंस में इसमें से कौन सही है, 58 में आपको ये बताना है। We can see weight and perceive the atoms and molecules through naked eye. ऐसा तो नहीं हो सकता ना, आप नेकेड आई से तो एटम्स और मॉलिक्यूल्स इन सब के फेनोमेनन को देख नहीं सकते। ठीक है, it is possible to count the number of atoms and molecules in a given mass of matter through naked eye. गलत है भाई, एवोगाड्रोस नंबर के ऑर्डर में कोई चीज है उसको आप गिनती कर दीजिएगा 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके, वो भी नेकेड आई से, not possible. We can establish a quantitative relation between mass and number of particles. Yes, we can. मास से मोल निकलता है और फिर मोल से नंबर ऑफ पार्टिकल्स में कन्वर्ट होता है। जैसे मान लो अभी हम लोग प्रीवियसली क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, कहीं मान लो नाइट्रोजन का आ गया है 1 मोल, तो अगर नाइट्रोजन का 28 ग्राम मतलब 1 मोल है तो इसके अंदर 6.022 into ten to the power 23 nitrogen molecules है। तो मास से नंबर ऑफ पार्टिकल्स का रिलेशन निकाला जा सकता है। Physical properties of matter can not be quantitatively describe using numerical values with suitable units. ये हो सकता है, ऐसा है नहीं कि आप नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं। तो C option is correct, A B and D are incorrect.
59 पे आइए। Which of the following statement is incorrect? इस बार इनकरेक्ट चुनना है। लिखा in some elements the constituent particles are molecules. In some elements the constituent particles are molecules. Then generally ऐसा एलिमेंट जिसका एटॉमिसिटी वन हो, जिसका एटॉमिसिटी कितना हो, वन हो, जिसका एटॉमिसिटी वन हो, कहने का मतलब जैसे नोबल गैसेस, जिसको हम मोनो एटॉमिक गैसेस कहते हैं, मोनो एटॉमिक, मोनो एटॉमिक जैसे हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, ये सब है। इसका जो एलिमेंट है वही मॉलिक्यूल भी है, ठीक है, तो ये करेक्ट है क्योंकि इसमें एटॉमिसिटी वन होता है, तो एलिमेंट का फॉर्मूला लिखो या कंपाउंड का फॉर्मूला लिखो, मॉलिक्यूल लिखो, एक ही बात। The properties such as composition, combustibility, reactivity with acid and base are chemical properties of matter. एकदम सही है। केमिकल प्रॉपर्टीज का मतलब ही यही सब होता है कि उसका कंपोजिशन कैसा है, वो ऑक्सीजन के साथ जो कंबशन रिएक्शन होता है वो किस तरह का दिखाएगा, एसिड बेस के साथ किस तरह से केमिकली रिएक्ट करेगा, यही सब। फिर थर्ड में लिखा है physical and chemical properties can be measured by changing the identity, identity और कंपोजिशन ऑफ सब्सटेंस। ऐसा नहीं है, ठीक है। आप फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज करने के लिए आइडेंटिटी को चेंज थोड़ी ना करते हैं। मॉलिक्यूल का जो आइडेंटिटी है उसको एज इट इज मेंटेन रखते हुए हम लोग इन सब का कैलकुलेशन करते हैं, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। फिर डी में लिखा है the SI unit has seven base units, बिल्कुल सही है। कोई भी एसआई सिस्टम आप लिए हैं जो हमारे पास मेजरमेंट के लिए अवेलेबल है एसआई यूनिट्स, उसके अंदर है ना सेवन बेस यूनिट्स अवेलेबल होता है, ठीक है। मास है, लेंथ है, टाइम है, टेम्परेचर है, करंट है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, टेम्परेचर बोल चुके हैं शायद, ये सेवन बेसिक यूनिट्स होता है। तो सी वाला इनकरेक्ट है, बाकी सब करेक्ट है। Question number sixty, choose the correct statement from the following. आपको इसमें से करेक्ट चुनना है। AMU has been replaced by unified mass U। देखो AMU और U एक ही चीज को दिखाता है, ठीक है, दोनों मिलके दिखाता है one by twelfth of mass of one atom of C twelve isotope, एकदम सही है, ठीक है ना। AMU को अब हम लोग U लिखते हैं, unified mass. Mass of hydrogen atom in terms of AMU is 1.008 AMU, approx सही ही बोलेंगे, अप्रॉक्स सही ही बोलेंगे, ठीक है। तो 1.008 एग्जैक्ट बोलो बोलो तो 1.00765 ऐसे करके होता है, राउंड ऑफ करके 1.08 लिख सकते हैं। Mass of an atom is very big in man, अरे गलत है भाई, एटम का बात कर रहे हो, ब्रह्मांड का थोड़ी ना बात कर रहे हो। एटम का मास काफी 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 कम होता है, Ten to the power minus twenty four gram के ऑर्डर में होता है, ten to the power minus twenty seven KG के ऑर्डर में होता है। ठीक है, काफी कम होता है। तो ए और बी दोनों करेक्ट है, सो डी ऑप्शन आपको टिक करना चाहिए। ए और बी दोनों करेक्ट है, सो डी ऑप्शन आपको टिक करना चाहिए। 61, वन एटॉमिक मास, हाँ ऊपर क्या है, इनकरेक्ट चुनना है। One atomic mass unit is a mass exactly equals to one twelfth the mass of one atom of C12 isotope. एकदम सही डेफिनेशन है। जो हमारा एएमयू का डेफिनेशन है वो है ही कि कार्बन 12 आइसोटोप के एक एटम का जितना मास होगा उसका ट्वेल्थ पोर्शन वन एएमयू कहलाएगा। तो एकदम सही है, ये सही डेफिनेशन है। AMU has been replaced by U which is known as unit mass. Unit mass नहीं, यूनिफाइड मास। यूनिट मास नहीं, यूनिफाइड मास। अभी हम पीछे पढ़े थे। The formula such as NaCl is used to calculate the molecular mass. देखिए मॉलिक्यूलर मास में आप इस फॉर्मूला सबका यूज तो the formula such as NaCl is used to calculate the molecular mass. अब मॉलिक्यूलर मास तो इसको नहीं बोलेंगे, इसको हमको बोलना चाहिए फॉर्मूला मास। ठीक है, आयोनिक कंपाउंड में फॉर्मूला मास और कोवलेंट कंपाउंड में मॉलिक्यूलर मास। तो अगर NaCl लिखा है तो ये एक आयोनिक कंपाउंड लिखा है, तो इसको हम लोग मॉलिक्यूलर मास नहीं बोलेंगे, इसको हम लोग को फॉर्मूला मास बोलना चाहिए। तो ये इनकरेक्ट ही है। पूछा था इनकरेक्ट, तो मेरे पास डी ऑप्शन है जिसमें बी और सी दोनों है, तो आपको डी टिक करना होगा। ठीक है, B and C both are incorrect. 62, among the following statements that which are not pose, proposed by Dalton. इसमें से कौन, ये चार स्टेटमेंट है, इसमें से कौन डाल्टन नहीं दिए थे? ठीक है, chemical reaction involves reorganization of atoms, these are neither created not destroyed in a chemical reaction. बिल्कुल सही है, ये डाल्टन के प्रपोज थ्योरी के हिसाब से है। उनका कहना था कि एटम्स को क्रिएट या डिस्ट्रॉय तो आप नहीं कर सकते, लेकिन कोई केमिकल रिएक्शन होता है तो एटम्स अपने आप को रीऑर्गेनाइज करता है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में एटम्स अपने आप को रीऑर्गेनाइज करता है, ये डाल्टन्स के थ्योरी में है। बी में लिखा है when gaseous when gases combines और reproduced in a chemical reaction they do so in simple ratio by volume provided all gases are at same temperature and pressure. देखिए ये डाल्टन्स का लॉ नहीं, ठीक है, ये डाल्टन्स का लॉ नहीं, ये, ये एवोगाड्रोस आगे आके दिए थे, ठीक है, कि जो भी हमारा केमिकल रिएक्शन होता है जिसमें गैसियस रिएक्टेंट्स कंबाइंस करता है या फिर प्रोडक्ट जो बनता है वो गैस होता है, they always bear in simple whole number volume ratio. ये एवोगाड्रोस का लॉ है। तो डाल्टन्स में तो हम इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, तो यहाँ पे मेरे हिसाब से यही होगा जो डाल्टन्स थ्योरी में नहीं। All the atoms of a given elements have identical properties including identical mass. Atomic atoms of different element have different mass. ये भी सही है, डाल्टन्स के थ्योरी के हिसाब से है। Matter consist of individual atoms, बिल्कुल ये भी डी जो है वो डाल्टन्स थ्योरी के हिसाब से। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ जो बी ऑप्शन है वो एक्चुअली एवोगाड्रोस लॉ है, ठीक है, जिसमें हमसे ये बोला गया है कि जो भी हमारा गैसेस आपस में गैलुसेक लॉस कि जे they always do so in simple whole number ratio, ठीक है, दे ऑलवेज, ये डाल्टन्स लॉ नहीं, गैलुसेक्स लॉ। आगे देखो next, consider the following statement, इसमें से इनकरेक्ट को आपको चुनना है। 63 में आपको इनकरेक्ट चुनना है। The atoms of different elements are present in a compound in a fixed and definite ratio, बिल्कुल सही, this is law of definite proportion. Law of definite proportion के हिसाब से ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि अगर किसी कंपाउंड के अंदर अलग-अलग एलिमेंट्स है, they always do so in simple whole number in definite proportion. This is law of definite proportion, सही है। सेकंड में लिखा है, in compounds like NaCl the positive and negative entities are arranged in the two dimensional structure. यहाँ टू डायमेंशन से गलत हो गया, actually this arrangement is three dimensional. NaCl का जब आप अरेंजमेंट देखिएगा तो वो टू डायमेंशनल अरेंजमेंट थोड़ी ना है, वो थ्री डायमेंशन में अरेंज होता है, पूरे स्पेस में सब तरफ अरेंज होता है, तब ना थ्री डायमेंशनल सॉलिड बनता है। In NaCl one Na plus ion is surrounded by 12 Cl minus and vice versa, गलत है। आपके इसी क्वेश्चन के डिस्कशन में एक जगह हम कराए थे कि 12 के सॉलिड स्टेट में आप पढ़ते हैं कि एक Na plus, एक Na plus six Cl minus से सराउंडेड होता है और एक Cl minus भी सिक्स Na plus से सराउंडेड होता है। तो 3 और 4 ये दो रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो इनकरेक्ट चुनना था, तो बी ऑप्शन होगा। 2 and 3 are incorrect, 2 and 3 are incorrect. Okay, बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए।
असर्शन रीजन, असर्शन रीजन का कंसेप्ट क्या होता है ना, पहले तो आपको इसका कंसेप्ट समझना पड़ता है। असर्शन रीजन में असर्शन एक स्टेटमेंट होता है, फिर रीजन भी एक स्टेटमेंट होता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे चार ऑप्शन क्या-क्या सोचना पड़ता है, सुनिएगा सबको ध्यान से। पहला ऑप्शन होता है कि असर्शन जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है वो सही है, सुनना ध्यान से, नहीं तो असर्शन रीजन आपको समझ में ही नहीं आएगा क्या बोल रहे हैं सर। असर्शन एक स्टेटमेंट होता है, रीजन एक स्टेटमेंट होता है। फिर यहां पहला ऑप्शन ये होता है कि असर्शन सही है, रीजन सही है, और रीजन जो लिखा हुआ है वो असर्शन को, असर्शन क्यों सही है उसका एक्सप्लेनेशन है, उसको हम लोग ए ऑप्शन कहते हैं। फिर से असर्शन सही है, असर्शन एक स्टेटमेंट होता है वो सही है, रीजन भी एक स्टेटमेंट होता है वो सही है, और रीजन जो है वो असर्शन क्यों सही है इसका एक्सप्लेनेशन भी होता है, तो उसको ऑप्शन ए से टिक किया जाता है। अब दूसरा आइए, ऑप्शन बी क्या होता है कि असर्शन सही है, रीजन सही है, लेकिन रीजन असर्शन का एक्सप्लेनेशन नहीं है। असर्शन सही है, रीजन सही है, लेकिन रीजन असर्शन का एक्सप्लेनेशन नहीं है, उसको बी ऑप्शन कहते हैं, ठीक है। तीसरा देखो, असर्शन सही है, रीजन गलत है। असर्शन में जो लिखा है सही है, रीजन में जो लिखा हुआ है वही गलत है, उसको सी ऑप्शन कहते हैं। और डी ऑप्शन में होता है कि असर्शन ही गलत है, रीजन में जो लिखा हुआ वो सही है। मतलब स्टेटमेंट जो असर्शन में लिखा है ना वो गलत लिखा हुआ है, और रीजन में जो स्टेटमेंट लिखा हुआ वो सही लिखा हुआ है, इसको हम लोग डी ऑप्शन कहते हैं, ठीक है। तो अब जब हम आपके सामने कुछ बात करेंगे तो इन वर्ड्स पे ध्यान रखिएगा। वैसे आपके बुक के इंडेक्स में ये दिया रहता है कि ए ऑप्शन क्या है, बी ऑप्शन क्या है, सी ऑप्शन क्या है, डी ऑप्शन क्या है, आप चाहें तो वहां से भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं असर्शन रीजन। तो मेरे 64 में लिखा है, 64 में सिंथेसिस, असर्शन में लिखा है synthesis of a new material leads to the production of superconducting ceramics, conducting polymers, optical fibres etcetera. ये सही है। साइंस जब नए लेवल में धीरे-धीरे अपने आप को पहुंचा रहा है तो वो न्यू मटेरियल्स को फॉर्म करने का कोशिश कर रहा है, जिसका थीम है कि हम लोग superconducting ceramics, conducting polymers, optical fibres, इस तरह का हाई फ्यूचर यूजेबल मटेरियल्स का फॉर्मेशन कर सकते हो। असर्शन इज राइट। अब रीजन में लिखा है with a better understanding of chemical principle it has now becomes possible to design and synthesize new materials having specific magnetic, electrical and optical properties. Reason is also right. जब हम लोग नैनो पार्टिकल्स का डिस्कशन में अब अब साइंस नैनो पार्टिकल्स का डिस्कशन करने लगा। नैनो पार्टिकल्स बोलने का मतलब हो गया कि जिसका size order ten to the power minus nine के ऑर्डर में होता है, वैसे तरह के पार्टिकल्स को हम लोग यूज कर रहे हैं। अब नैनो पार्टिकल्स काफी छोटा पार्टिकल्स, उस तरह के पार्टिकल के प्रॉपर्टीज को जब हम लोग एग्जामिन कर रहे हैं तो अब हम लोग नए नए तरह का मटेरियल बना रहे हैं जिसके पास कुछ स्पेसिफिक मैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक या ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज हो। तो assertion is right, reason is right and reason is correct explanation of assertion also. Assertion वाला लाइन सही है, रीजन वाला लाइन सही है, और रीजन वाला जो लाइन लिखा हुआ है वो असर्शन का एक्सप्लेनेशन भी है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो आप इसको ए ऑप्शन से टिक करेंगे। ठीक है, पिछला क्वेश्चन 65 असर्शन में लिखा है hydrogen burns with a pop sound and oxygen is a supporter of combustion but water is used as a fire extinguisher. एकदम सही है। हाइड्रोजन जो है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में पॉप साउंड से जलता है, लेकिन वाटर को हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर की तरह यूज करते हैं, बिल्कुल करते हैं, सही, एकदम सही। The properties of compound are different from those of its constituent elements. Reason is also right. भाई हाइड्रोजन का अपना प्रॉपर्टी है, वो पॉप साउंड करके जलता है। ऑक्सीजन का अपना प्रॉपर्टी है, वो हाइड्रोजन को जलाता है, लेकिन दोनों के मिलने से जब पानी बनता है तो पानी का प्रॉपर्टी ना हाइड्रोजन का प्रॉपर्टी है ना ऑक्सीजन का प्रॉपर्टी, उसका अपना प्रॉपर्टी है और वो, वो आग को बुझाता है। हाइड्रोजन आग जलाता है, मतलब जल सकता है, ऑक्सीजन आग जलाता है, लेकिन इन दोनों के मिलने से जो वाटर बना है उसका अपना प्रॉपर्टी है, उसको हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के प्रॉपर्टी से मतलब नहीं है, उसका अपना प्रॉपर्टी, और वो पानी बनके आग को बुझाता है। तो असर्शन अपनी जगह पे एकदम सही है और रीजन सही भी है और हमारे एक्सप्लेनेशन, असर्शन का सही एक्सप्लेनेशन भी है। तो assertion is right, reason is right and reason is correct explanation of assertion also. ठीक है, ध्यान रखना, ये सब कंसेप्ट बनाने वाला स्टेटमेंट्स होता है, बहुत ध्यान से समझना चाहिए।
66 एसर्शन में लिखा है carbon 12 is one of the isotope of carbon and can be represented at C12। एकदम सही है, असर्शन इज राइट। कार्बन का मेन बोलो तो दो आइसोटोप होता है, एक कार्बन का 12 होता है और एक कार्बन का 14 होता है। कार्बन का 12 आइसोटोप नॉन रेडियो एक्टिव होता है और वो एक स्टेबल आइसोटोप में काउंट होता है, लेकिन कार्बन का 14 आइसोटोप एक रेडियो एक्टिव आइसोटोप है और वो अनस्टेबल होता है, जिसको कार्बन डेटिंग में हम लोग यूज करते हैं। चलो रीजन देखते हैं। The present system is based on C12 system, क्योंकि C12 एक स्टेबल आइसोटोप है। C12 is assigned a mass of exactly 12 atomic mass unit and masses of all other atoms are given relative to this standard. देखिए ये रीजन तो सही है, रीजन में कोई दिक्कत नहीं कि C12 को एक स्टैंडर्ड माना गया है और 12 atomic mass unit is the mass of one atom of C12 isotope, और इसी को बेस मान के बाकी सारे एटम्स का रिलेटिव मास को दिखाया गया, एकदम सही है, रीजन इज आल्सो राइट। लेकिन क्या आपको लग रहा है कि ये रीजन ऊपर वाले असर्शन का कुछ एक्सप्लेनेशन है? नहीं, असर्शन में सीधा लिखा है कि carbon 12 is one of the isotope of carbon and can be present at C12, वहां तो और कुछ लिखा नहीं। कार्बन दो आइसोटोपिक फॉर्म में रहता है, C12 एक उसका फॉर्म है, बस यही लिखा है। रीजन में एक कहानी लिखा हुआ है मोल को लेके, C12 को हम लोग एक स्टैंडर्ड यूनिट की तरह यूज करते हैं उस सबको लेके, ठीक है। तो रीजन अपनी जगह सही है, असर्शन अपनी जगह सही है। Reason is not the explanation of assertion, reason is not the explanation of assertion. इस तरह के आंसर को आप बी से दिखाते हैं, ठीक है। चलिए और आगे 67, equivalent weight of ozone in the change O3 arrow O2 is 8। Ozone का जो इक्विवेलेंट वेट है वो O3 से O2 में बदला 8 है, बिल्कुल सही, क्योंकि यहाँ पे नेसेंट ऑक्सीजन वाला कंसेप्ट है, तो ऑक्सीजन का जो इक्विवेलेंट वेट 8 होता है वही यहाँ भी चलता है। 1 mole of O3 on decomposition gives 3 by 2 moles of O2, ये भी सही है। अगर आप इस रिएक्शन को बैलेंस करेंगे O3 changes to O2, तो अगर आप एक मोल लीजिएगा तो इसको बैलेंस करने के लिए इधर में 3 बाई 2 आएगा ना, ठीक है। तो assertion is right, reason is right and reason is the correct explanation of assertion also. Reason जो है वो हमारे असर्शन का एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, ठीक है। 68, 68 If we write a result as 11.2 ml, then match the items of column 1 and column 2 and choose the correct option from the code. एक मिनट जस्ट लिखा 11.2 ml, ठीक है। 11.2 ml को हम लोग को तीन भाग में बांटना है कि भाई उसमें सर्टेन डिजिट्स कौन है। आप यहाँ पे लिख लीजिए बड़ा बड़ा 11.2 ml, तो उसमें दो सर्टेन डिजिट है, वन वन, शुरुआत का दो सर्टेन डिजिट जो है वो सर्टेन डिजिट है, मतलब वन वन जो है वो सर्टेन डिजिट है। तो ए का थ्री हो गया सर्टेन डिजिट्स। अनसर्टेन डिजिट कौन है? तो अनसर्टेन डिजिट डेसिमल के बाद वाला है, डेसिमल के बाद वाला है अनसर्टेन डिजिट। कहने का मतलब ये जो टू लिखा हुआ है वो अनसर्टेन डिजिट है, डेसिमल के बाद वाला जो टू है वो अनसर्टेन डिजिट है। The uncertainty in the last digit would be, uncertainty उस लास्ट डिजिट में कितना हो सकता है, तो प्लस माइनस वन हो सकता है, ठीक है, प्लस माइनस वन, तो ये सेकंड आ गया। तो ए का थ्री, बी का वन, सी का टू, ए ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ए का थ्री, बी का वन और सी का टू। ये छोटा सा यूनिट एंड डायमेंशन मतलब मेजरमेंट पे बेस्ट क्वेश्चन है, सर्टेन डिजिट अनसर्टेन डिजिट। चलिए अब यहां ध्यान लगाइए थोड़ा। 69 में लिखा है mass of H2 produced, mass of H2 produced when 0.5 mole of zinc react with excess of HCl। थोड़ा हमको रिएक्शन लिखना पड़ेगा ए के लिए। अगर हम लोग जिंक को HCl के साथ कंबाइन करते हैं, एक मिनट यहाँ लिख रहा हूं, अगर हम लोग जिंक को रिएक्ट कराते हैं HCl के साथ तो थोड़ा बैलेंस कीजिए, ये बनता है ZnCl2 और साथ में H2 गैस रिलीज। बैलेंस करने के लिए आप यहाँ 2 लगा देंगे। Mass of H2 produce when 0.5 mole, देखो एक मोल अगर हम लोग जिंक लेते हैं तो एक मोल हाइड्रोजन बनता। तो अगर आप, अगर आप कहाँ गया, अगर आप 0.5 मोल्स जिंक ले रहे हैं तो हाइड्रोजन भी 0.5 मोल्स बनेगा, सही है ना, जस्ट यूनिटरी मेथड। और 0.5 मोल्स हाइड्रोजन का मतलब 0.5 into molar mass, that is 1 gram hydrogen बनेगा। सो ए का 4 होगा, देखिए 4 में 1 ग्राम हाइड्रोजन लिखा हुआ, 1 ग्राम लिखा हुआ है।
ए का फोर आएगा। बी में आइए, mass of all atoms of a compound with formula C seventeen H twenty two, C seventy and H twenty two. B option check कर रहे हैं, C seventy and H twenty two. चलो मोलर मास निकालते हैं, ट्वेल्व इंटू सत्तर प्लस वन इंटू बाईस, बारह सत्ते चौरासी, एट फोर जीरो और प्लस बाईस, क्या ये एट सिक्सटी टू ग्राम हुआ एक मोल का? ठीक है, एक मोल का वजन हुआ। तो अगर हम एक का, एक मॉलिक्यूल का वजन निकाले फॉर वन मॉलिक्यूल, क्योंकि उसी में सब एटम्स है मेरा, अगर हम वन मॉलिक्यूल का वजन निकालेंगे तो 862 डिवाइडेड बाई 6.02 into ten to the power 23 grams होगा, सही ना? चलिए थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं। This is 862 by 6.02 और ये 10 टू द पावर माइनस 23 ग्राम। थोड़ा डिवाइड करके देख लेते हैं। हम्म, कितना है भाई? 862 है, 862 है, उसको डिवाइड करना 6.02 से, तो ये आ रहा है हम लोगों का 143.18 या 19, 10 टू द पावर माइनस 23 ग्राम। देखिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, 143 10 पावर माइनस 23, 1.43 10 पावर 3 वाला ऑप्शन, 3 वाला ऑप्शन एकदम सूटेबल है। जैसे हम लिख रहे हैं 143 तो साथ में 10 टू द पावर माइनस 23 लिख रहे हैं, यहाँ पे 1.43 है तो 10 टू द पावर माइनस 21 है, सही। अब आ जाओ सी पर, number of molecules in 35.5 gram of Cl2, 35.5 gram Cl2 है, सी ऑप्शन 35.5 ग्राम ऑफ Cl2, इसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बताना है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बताना है। तो भाई इसका नंबर ऑफ मोल्स निकाल, नंबर ऑफ मोल्स हो गया 35.5 divided by 71, that is half mole. और अगर हाफ मोल है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना है, one by two into Avogadro's number, six point zero two into ten to the power twenty three, and then it comes to be three point zero one and ten to the power twenty three. तो three point zero one into ten to the power twenty three इतना मॉलिक्यूल्स है। One number, one number, C का one, three point zero one ten power twenty three molecules. अब number of molecules in sixty four gram of SO two लिखा हुआ है। तो देखिए जब आप SO2 का बात कीजिएगा ना तो 64 ग्राम का मतलब एक मोल होता है। डी देख लीजिए, जब आप SO2 का बात कर रहे हैं तो सल्फर होता है बत्तीस ग्राम, ऑक्सीजन होता है सिक्सटीन इंटू टू, तो ये ओवरऑल सम कीजिएगा तो 64 ग्राम होता है। इसका मतलब 64 ग्राम अगर हम लोग SO2 का ले रहे हैं तो ये इक्विवेलेंट है वन मोल का, और अगर एक मोल के बराबर है तो इसमें number of molecule six point zero two into ten to the power twenty three molecules हो जाएगा, इतना मॉलिक्यूल्स हो जाएगा। करेक्ट है, six point zero two into ten to the power twenty three molecules इसके अंदर आ जाएगा, इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाएगा। करेक्ट है, तो डी का आ जाएगा आपका दो नंबर। तो ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन, डी का two, that C option is there. हर चीज को बना बना के देखना, कोई हड़बड़ी नहीं है, ठीक है, कोई हड़बड़ी नहीं, आराम से बना बना के देखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Seventy, match the item of column one with column two and choose the correct code from the option given below. Mole fraction M2V2 है, the solution of higher concentration, it is defined as the number of moles of solute present in 1 kg. It is the ratio of number of moles of a partial component to the total number of moles of the solution. एकदम सही है, मतलब फोर नंबर, फोर नंबर को एक बार फिर से पढ़ देते हैं। ये सब डेफिनेशन लग रहा है, हर किसी का डेफिनेशन लग रहा है, ठीक है, जो किस टर्म को स्टैंड करता है ये बताना है। तो मोल फ्रैक्शन अगर लिखा है तो लिखा है it is the ratio of number of moles of a partial component to the total number of moles of the solution. एकदम सही है, यही मोल फ्रैक्शन होता है। बी में है मोलैरिटी, मोलैरिटी सबसे लास्ट वाला पांचवा नंबर पढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी तक हम चार पढ़े तो उसमें तो आया नहीं था। पांचवा, it is defined as the number of moles of a solute in one litre of solution. एकदम सही है ना, मोलैरिटी तो यही होता है ना, number of moles of a solute in one litre of solution. तो बी का फाइव।
मोलालिटी, मोलालिटी थ्री वाले को देखो, थ्री वाले, it is defined as the number of moles of solute present in one KG of solvent, ये मोलालिटी होगी। फिर M one V one, M one V one is equals to M two V two, क्योंकि सॉल्यूट का नंबर हमेशा सेम रहता है, is equals to M two V two, सही है। M one V one is equals to M two V two, solute का नंबर सेम होता है। Stock solution, a solution of higher concentration, a solution of higher concentration, high concentrated solution को आप स्टॉक सॉल्यूशन में कंसीडर करते हैं। तो ये सारा का सारा आया, ए का फोर, बी का फाइव, ए का फोर, बी का फाइव, सी का थ्री, डी का वन, ई का two, that B option is there, B है यहाँ, ठीक है। सब डेफिनेशन बेस्ट है, आप डेफिनेशन याद रखिए, उस हिसाब से मैच करें। आपको तो बस सीखना है कि इस तरह के क्वेश्चंस को हैंडल कैसे करना है, ठीक है। है सब इजी इजी, बहुत बड़ा थोड़ी ना। Match the column one with column two and choose the correct option from the code, ठीक है। टेन ग्राम CaCO3 का डिकम्पोजिशन करेंगे, थोड़ा यहाँ पे लिखते चलते हैं। ए को चेक करना है, CaCO3 का अगर हम लोग डिकम्पोजिशन करेंगे तो कैल्शियम ऑक्साइड आएगा और CO2 आएगा। तो एक मोल से वन मोल कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा और एक मोल CO2 भी बनेगा। जब आप क्वेश्चन में दस ग्राम लिखते हैं, दस ग्राम, दस ग्राम का मतलब होता है zero point one mole calcium carbonate का दस ग्राम मतलब जीरो पॉइंट वन मोल। तो क्या ये मेरा CO2 भी जीरो पॉइंट वन मोल बनेगा? और जीरो पॉइंट वन मोल का अगर वॉल्यूम में हम लोग कन्वर्सन करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर से, and your answer comes to be two point two four litre. Your answer comes to be two point two four litre. कहाँ पे है? फोर नंबर में है, फोर नंबर में, जरा देखिए फोर नंबर में। तो दस ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम लोग डिकम्पोज करेंगे तो two point two four litre CO2 आएगा। अब आइए हम लोग Na2CO3 को तोड़ते हैं, बी ऑप्शन को चेक कर रहे हैं। एक्सेस HCl डालना है, Na2CO3 तोड़ना नहीं है, इसमें HCl के साथ रिएक्शन कराना है। जब आप HCl के साथ रिएक्शन कराएंगे तो देखिए जो बनता है, पहले बनेगा NaCl, साथ में बनेगा H2CO3, लेकिन H2CO3 अपने आप को तोड़ देगा H2O में और CO2 में। चलिए बैलेंस कर लीजिए, यहाँ पे दो लगा लीजिए, यहाँ दो आएगा। तो जरा देखिएगा, एक मोल Na2CO3 के साथ एक मोल CO2 बनेगा। एक मोल Na2CO3 के साथ एक मोल CO2 बनेगा। तो जो मेरा 1.06 ग्राम Na2CO3 दिया है वो कितना मोल है, थोड़ा हम यहीं पे निकाल लेते हैं। 1.06 डिवाइडेड बाय 106 मतलब ये 0.01 है, इतना मोल्स है। 0.01 मोल्स Na2CO3 का, तो मेरा CO2 भी 0.01 मोल बनेगा। और अगर आप 0.01 मोल को वॉल्यूम में कन्वर्ट करना चाहते हैं, just multiplied with 22.4 litre and you get that 0.224 litre. तो जो इस बार आपको CO2 मिलना है that is 0.224, one option है, फर्स्ट ऑप्शन में देखो है, फर्स्ट ऑप्शन में 0.224 लीटर CO2। देख रहे हो कितना तरीके से क्वेश्चन सेट है। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको 10 ग्राम को मोल में बदलना था, फिर यहाँ पे 1.06 ग्राम को मोल में बदलना था। मोलर मास से डिवाइड करते जाओ। कैल्शियम कार्बोनेट का मोलर मास 100 ग्राम, तो 10 बाई हंड्रेड के 0.1 आया। सोडियम कार्बोनेट का मोलर मास 106, तो 1.06 में 106 से डिवाइड किए तो 0.01 आया। चलो अगला सी ऑप्शन चेक कर रहे हैं। सी ऑप्शन में लिखा है कि कार्बन एक्सेस ऑक्सीजन, तो C plus O two arrow CO two. ये हम लोग को दिखा रहा है, ये हम लोग को दिखा रहा है कि एक मोल से एक मोल CO2 बन रहा है। आपको लेना कितना, 2.4 ग्राम। तो जब आप 2.4 ग्राम लेते हैं तो 12 से डिवाइड कर लीजिए, क्या ये 0.2 मोल्स है? तो 0.2 मोल से 0.2 मोल्स बनेगा। और 0.2 मोल्स को अगर वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है, just multiplied with 22.4 litre and you get that 4.48 litres, 4.48 litres. देखो 2 नंबर में दिया हुआ है, ये 2 नंबर, तो सी का 2 आएगा, 4.48 लीटर्स सी। और लास्ट में दिया हुआ है 0.56 ग्राम ऑफ CO है, एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन है। देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में अगर रिएक्ट करा दीजिएगा तो ये कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है, यहाँ बैलेंसिंग में हाफ लगता है। लेकिन आपको ये दिख रहा है कि एक मोल अगर हम लोग CO लेंगे तो हमको एक ही मोल CO2 मिलेगा। आपके पास 0.56 ग्राम दिया हुआ था, तो 0.56 ग्राम को अगर हम मोल में बदलें तो CO का मोलर मास होता है 12 कार्बन का और ऑक्सीजन का 16, 28, 28 से डिवाइड करो, क्या ये 0.02 है?
0.02 है, तो हमारा CO2 भी 0.02 मोल्स बनेगा। और अगर CO2 मेरा 0.02 मोल्स बन रहा है तो just multiplied with 22.4 litre and your answer is 0.448 litre, 448 litre. देखो कुछ ऑप्शन है थर्ड नंबर, तो डी का 3 होगा। तो ए का 4, बी का 1, सी का 2 और डी का 3, that A option is there. देखो कितना बेहतरीन क्वेश्चन सेट है, छोटा छोटा रिएक्शन धड़ाधड़ धड़ाधड़ अपनों को चलना है और इतना पेस तो अब आ ही जाना चाहिए। रिएक्शन तुरंत सोचिए अब, और इन सब रिएक्शन को तो मन में एकदम बैठा लीजिए, ये बार बार आने वाला चीज है। क्वेश्चन कैसे सेट हो रहा है आप देख लीजिए, ठीक है, ध्यान रखना है। चलो next question, question number 72। Match the following column 1 with column 2 and choose the correct option. 46 gram of sodium, इधर मोल्स दिया हुआ है, बस moles. 46 gram sodium, this is equals to 46 by 23, that is 2 moles. तो ए का 2 हो गया, मास से मोल निकालना था। बी में लिखा है 6.02 into ten power twenty three molecules of H two O. अच्छा ये तो एवोगाड्रोस नंबर है, एक मोल हो गया। 6.02 into ten to the power twenty three molecules of H two O, एक मोल हो गया, एक मोल हो गया, तो बी का 3 हो गया। 0.224 litres of O two at S T P, 0.224, अच्छा बी वाला तो हो गया 1 मोल। जब हम लोग नंबर ऑफ मोल्स लिखते हैं वॉल्यूम से, तो गिवन वॉल्यूम 224 लीटर बाई 22.4 लीटर करेंगे तो दैट इज 0.01 मोल होगा। ओहो, जीरो पॉइंट एक minute, this is 0.01 mole, first वाला, फर्स्ट वाला तो सी का 1 आ जाएगा, ठीक है। फिर आगे लिखा है 84 ग्राम ऑफ डी वाला, 84 ग्राम ऑफ N two mole के तौर पे 84 में इसका मोलर मास 28 से डिवाइड करेंगे, तीन बार में कट जाएगा, तो इसका तीन मोल आएगा, मतलब पाँच नंबर, डी का five. And one mole of any gas is equals to one mole. 6.022 into ten to the power twenty three atoms और मॉलिक्यूल्स, ये फोर नंबर हो गया। ठीक है, तो आपके पास ऑप्शन किस तरह से मैच कर रहा है जरा देखो। ए का टू आ रहा है, बी का थ्री आ रहा है, ए का टू, बी का थ्री, सी का वन, डी का फाइव और ई का फोर, मतलब A option, A option is there, A option है। This is seventy two. अगला देख लीजिए, ये सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, दैट इज सेवेंटी थ्री, यूनिट पे बेस्ट। मोलारिटी का यूनिट मोल पर लीटर, मोलारिटी का unit mole per litre, mole fraction unitless, mole का यूनिट मोल ही होगा एक नंबर, और मोलालिटी का यूनिट है मोल पर केजी चार नंबर। ए का थ्री, बी का टू, सी का वन, डी का four, that A option is there. ठीक है, चलो ये रहा तुम्हारे पास some basic concept of chemistry का बेसिक बेसिक क्वेश्चन। इसमें जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन से लेके लगभग थर्टीन फोर्टीन तक क्वेश्चन था, वो छोटा छोटा मेजरमेंट था, वो आपको खुद से भी करना चाहिए। यूनिट का कन्वर्सन था, सिग्निफिकेंट फिगर था, साइंटिफिक नोटेशन था, ये सब था। लेकिन जो फिफ्टीन से question, stoichiometry, mole concept, concentration terms, normality, equivalent weight, empirical formula, limiting reagent, इन सब पे जो बेस्ट क्वेश्चन स्टार्ट हुआ ना, जबरदस्त। इसमें से कुछ क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन हम आपको बोले भी हैं पढ़ाने के दौरान, डिस्कशन के दौरान, कि वो सब क्वेश्चन है ना ट्वेल्थ पास स्टूडेंट या ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए ही है। इलेवन स्टूडेंट्स को अगर कोई दिक्कत हो रहा है तो।